मंजले बहुत हैं, अफसाने बहुत हैं, राहे जिंदगी में अभी मुकाम आने बहुत हैं, मत कर गिला उसका जो मिला नहीं, मत कर गिला उसका जो मिला नहीं, इस दुनिया में खुश रहने के बहाने बहुत हैं अगर आप भी नवावो की शहर लखनौ से अपनी higher studies को complete करना चाहते हैं तो आज हम उत्तव प्रदेश की one of the most renowned and oldest university की information ले के आये हैं और उसका नाम है लखनौ University 1867 का establishment है, AICT approved, UGC approved है, NAC, A++ grade university है आज की वीडियो में हम लखनौ University के offered courses, fee structure, eligibility criteria कौन-कौन से courses के लिए आप इस particular university को select कर सकते हैं उनका cut-off और इसके placement के बारे में detail में बात करेंगे इसके साथ अगर आप इसके offered courses और fee structure के बारे में detail में जानना चाहते हैं detail में सभी information समझना चाहते हैं तो link हमने description box में दिया है आप उस पे click करके सभी information को check कर सकते हैं और अगर आपके मन में कोई भी doubt, कोई भी question आता है तो आप हमसे whatsapp, instagram या फिर हमरी video में comment करके हमसे connect कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे कि आपके सभी questions के answer हम आपको जल्दी से जल्दी दें तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हम इसके बारे में थोड़ा brief में जान लेते हैं University of Lucknow is one of the oldest government owned institution in India इसका main campus बाश्याबाग और second campus जानकीपुरम में situated है main campus अप्रॉक्स 219 एकर में बना हुआ है और इसका new campus second campus अप्रॉक्स 73 एकर के एरिये में बना हुआ है campus में आपको सभी facilities जैसे की maintained classrooms, auditorium, library, computer labs, indoor and outdoor games facilities, separate boys and hostel लगबक सभी facilities within the campus मिलती हैं अगर हम यहां के कुछ famous courses की बात करें तो आप यहां से BA, BCOM, BSC, MCOM के इलावा B.Tech courses कर सकते हैं लखनव University में B.Tech 2017 से start हुआ है और अभी तक इसके दो batches pass out हुए हैं B.Tech आप यहां से CSC, Civil, ECE, Electrical, Mechanical जैसी branches में कर सकते हैं B.Tech CSC में आपको यहां पर AI and ML का specialization भी मिलता है जिसकी fees अप्रॉक 1,26,000 पर एनम की है इसके अलावा यहां से आप B.E.C. Computer Science भी कर सकते हैं जिसकी fees अप्रॉक 16,000 पर एनम की है MBA में आपको यहां से Finance, HR, Marketing, International Business जैसे specializations भी मिलते हैं आप यहां से Law की field में B.A.L.L.B. & L.L.B. कर सकते हैं जिसकी fees अप्रॉक 52,160 पर एनम की है आप यहां से B.C.A. कर सकते हैं जिसकी fees 71,000, M.C.A. कर सकते हैं जिसकी fees अप्रॉक 1,000,000 पर एनम की है लखनो युनिवसिटी से आप M.A.M.A. मासकाम भी कर सकते हैं जिसकी fees 56,000 पर एनम की है फ्रेंग्स यह सभी अप्रॉक्स fees है जो exact fees से थोड़ा अलग हो सकती है थोड़ा वेरी कर सकती है मैंने exact fees structure के लिए link description box में दिया है आप उस पे click करके सभी courses की exact fees structure को check कर सकते हैं अब हम बात करते हैं यहां के admission process की लखनो युनिवसिटी हर साल अपना खुद का entrance exam conduct करती है और उसमें आई हुई rank के basis पर ही आपको यहां admission बिल सकता है अगर आप undergraduate courses जैसे की BA, BCOM, BBA में admission लेना चाहते हैं तो आप UGET that is undergraduate entrance test दे सकते हैं और अगर आप PG courses जैसे की MA, MC, MC में admission लेना चाहते हैं तो आप PGET that is post graduate entrance test दे सकते हैं इसके exam को देने के लिए आपके previous class में minimum 50% marks होने चाहिए और अगर आप SC, ST या फिर OBC से belong करते हैं तो आपके minimum 45% marks होने चाहिए अगर आप लगनोव इनुवसिटी से B.Tech course करना चाहते हैं तो admission आपको J.W.E. mains की rank के basis पर ही मिलता है अगर आप U.P. से belong करते हैं और आपकी J.W.E. mains की rank approximately 1,20,000 के आसपास है तो आपको B.Tech C.S.C. branch यहाँ पर मिल सकती है अगर आपकी J.W.E. mains की rank 1,35,000 से 40,000 के आसपास है तो आपको B.Tech C.S.C. with A.I.M.L. मिल सकता है इसी तरह से अगर आप E.C.E. से B.Tech करना चाहते हैं और आपकी rank 2,000,000 के आसपास है तो आपको यहाँ admission मिल सकता है और अगर आप mechanical या फिर civil से B.Tech करना चाहते हैं और आपकी rank 4-5,000,000 के आसपास है तो भी यहाँ पर आप admission के लिए try कर सकते हैं अगर आप लगनवी इनिवोसिटी से MBA course करना चाहते हैं तो MBA course में admission आपको CAT के score के basis पे मिल सकता है अगर आपकी CAT percentile 30-35% के आसपास है तो यहाँ पर आप MBA के लिए try कर सकते हैं बाकी सभी UG या फिर PG courses में admission यहाँ के खुद के इंटरेंस exam UGET या फिर PGET के basis पे ही मिलता है अब हम बात करते हैं यहाँ के placement की लगनो उनिवर्सिटी के BTEX CSC course का average placement अपराउथ 3-5 lakh पर अनम और highest placement अप्टू 14 lakh तक का है तो आपको यहाँ से average 3-5 lakh तक का placement मिल सकता है अगर आप यहाँ से MBA course करते हैं तो MBA का यहाँ का placement भी 3-5 lakh पर अनम का रहता है अगर आप यहाँ से BBA course करते हैं तो BBA में आपको 1-2 lakh तक का placement मिल सकता है इसी तरह से अगर आप यहाँ से BALL भी कर लेते हैं तो उसमें भी आपको 1-2 lakh तक का ही placement मिल सकता है लगनो उनिवर्सिटी के बाकी के courses का placement अभी इनकी official website पर mention नहीं है जैसे ही मुझे मिलता है मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों को जल्दी से जल्दी update करूँ Friends I hope हमारे इस वीडियो से आपको लखनो उनिवर्सिटी के बारे में एक brief information जरूर मिल गई होगी और आप लिए decide कर पाएंगे कि इस particular university में आपको apply करना चाहिए या नहीं अगर आपका कोई भी doubt हो कोई भी confusion हो तो आप हमसे whatsapp, instagram या फिर हमारी वीडियो में comment करके हमसे connect कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like जरू करें अपने friends के साथ भी share कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जबन सब्सक्राइब कर लें bell icon को click करके all select कर दें जिससे की आपको हमारे आने वाले वीडियो के notification मिलते रहें तो friends मिलते हैं अपनी next video में till then take good care of yourself, bye bye